अतीक से जुड़ी एक बड़ी खबर सामने आ रही है। UPHS की पूश्टाश में बड़ी खबर सामने आई है कि पूश्टाश में आतीक और अश्रफ ने राज उगला है कि कश्मीर में आतंक फैलाने वाले आतंकियों से हतियार लिये गए थे। उस आतंकी का भी दोनों ने नाम बताया है, साथी आतंकी को हतियार सप्लाई करने वालों को भी उनका भी नाम लिया गया है। इसके लिए असत के पुश्टैनी घर में उसके करीबी रिष्चेदार जमा हुए थे, जहां उसके जनाजे की तयारी की गई थी। लेकिन सुरक्षा कारणों से पुलिस ने असत के शव को घर नहीं ले जाने दिया। असत का शव सीधा प्रयागराज के कसारी मसारी कब्रिस्तान ले जाया गया। असत के परिजन भी पुलिस की गाड़ी से कब्रिस्तान पहुँचे। इस दोरान असत के जनाजे में खरीब सौ से जादा लोग शामिल हुए। जबकि कसारी मसारी कब्रिस्तान में पुलिस की कड़े पहरे के बीच महस 12 से 15 लोगों को कब्रिस्तान में जाने की इजाज़त थी। असत को दफनाया जा चुका है लेकिन अतीक को अपने बेटे की आखरी जहलग भी नसीब नहीं हुई। पुलिस के सामने बेटे को एक बार देखने की भीक मांगता रहा। और बेटे की जनाजे को देखने की मनते करता रहा। सूत्रों से मिली जानगारी के मुताविक अतीक पोन या टीवी के जरिये लॉक अप से ही बेटे का जनाज़ा देखना चाहता था। लेकिन पुलिस की तरफ से अतीक को इस तरह की कोई भी सुविधा मोहया नहीं कराई गई। इदर खबर आ रही है कि असत की जान अतीक के भाई अश्रफ की वज़ा से गई है दरसल उमेश पाल अगवा केस में पेशी पर आते वक्त अश्रफ ने पुलिस से वादा किया था कि वो उमेश पाल हत्याकार ने फरा तीनों शूटर्स का पता बता देगा लेकिन केस में ब अपिले पर हमले का प्लान तैयार किया था जिसकी वज़ा से असत एंकाउंटर में मारा गया दरसल उमेश पाल अगवा केस में पेशी पर आते वक्त अश्रफ ने पुलिस से वादा किया था कि वो उमेश पाल हत्याकार में परार तीनों शूटर्स का पता बता देगा लेक स्टीएफ की टीम को असद की लोकेशन मिल गई और एंकाउंटर के तौरान असद मारा गया